फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vandana foodie kitchen में। फ्रेंड्स, हम लेके आए हैं आज ये सेलो फ्राई स्नैक्स। अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, बनाइए आप ये बहुत ही टेस्टी स्नैक्स, झटपट से बनने वाले और बहुत ही टेस्टी और क्रंची लगते हैं। अगर आपने एक बार इनको इस तरह से बना लिया तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो देखिए, मैंने आपको एक तोड़कर भी दिखाया है, बहुत ही मज़ेदार ये लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। तो फ्रेंड्स, हमें चाहिए पालक। पालक को हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। तो मैंने पालक को धुलकर पहले ही रख लिया था। तो मेरी ये पालक एक दिन पुरानी है, फ्रिज में रखी हुई थी। तो हमने सोचा चलो इसका हम कुछ बनाते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा पानी और हमें एक पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए, एकदम ये पेस्ट हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब इसको हम एक मिक्सिंग बाउल में फ्रेंड्स हमें निकाल लेना है। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स एक चम्मच टेस्ट अनुसार नमक। फिर इसके बाद हमें लेना है गेहूँ का आटा। तो आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जैसे भी आप इस रेसिपी को बना रहे हैं। अगर ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा आटे का यूज कीजिए और थोड़ी सी पालक का भी। अब हम आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें जितना आटा लगेगा इसको गूँथने में, अगर ज़्यादा थोड़ा सा और भी मिला सकते हैं अगर गीला सा लग रहा है आपको। तो इस तरह से देखिए, अब मैंने आटा अच्छे से गूँथ के फ्रेंड्स हमने रख लिया है। तो बढ़िया सा ये डो हमारा बनके तैयार है आटे का। तो चलिए देख लेते हैं अगली प्रोसेस। तो फ्रेंड्स, अब हमें चाहिए पनीर। तो पनीर आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जैसे भी आप बना रहे हैं। पनीर को हमें ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट कर लेना है। तो आप हाथों से भी इसे मसल सकते हैं। तो देखिए, हमने अच्छे से पनीर को इस तरह से फ्रेंड्स ग्रेट कर लिया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे अपने घर के। तो फ्रेंड्स, हमें थोड़ा सा अच्छे से हाथों से भी इसे मिक्स कर लेना है, थोड़ी सी गुठली नहीं रहे इसमें। अब इसके बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ फ्रेंड्स हमें हरा धनिया डाल देना है। दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, स्पाइसी खाते हैं तो मिर्ची ऐड ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी एक चम्मच के आसपास कुटी हुई लाल मिर्ची डाल देंगे और हम इसमें एक चम्मच डाल देंगे चाट मसाला भरकर। और इसके बाद एक चम्मच इसमें हम जीरा डाल देंगे और टेस्ट अनुसार फिर से हम इसमें नमक डाल देंगे, क्योंकि हमने आटा में भी नमक डाला हुआ है। इसके बाद हमने इसमें डाला हुआ है काली मिर्ची पाउडर और हमें सभी को अच्छे से फ्रेंड्स मिक्स कर लेना है। तो देखिए, इस तरह से हम बढ़िया सा इसको मिक्स कर लेंगे तो हमारे सभी मसाले पनीर में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। आप चाहो तो इसमें गरम मसाला का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो अभी हमारी स्टफिंग बन के तैयार है। अब हम लेंगे लोई, जो हमने आटा गूँथ के रखा हुआ था, और हमें इसे रोटी की तरह पतला पतला सा बेल लेना है। तो हम इसको अच्छे से रोटी की तरह पतला पतला बेल लेंगे। तो ना ज़्यादा हमें मोटी सी रखनी है और ना ज़्यादा पतली रखनी है। तो इस तरह से हम एकदम पतला पतला सा रोटी बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमें चाहिए, ना ज़्यादा ये मोटी है और ना ज़्यादा ये पतली है। तो बस हमें इस तरह से पतली पतली सी बेल लेनी है।
इस बात का आप ध्यान रखिए, ज़्यादा मोटी नहीं रखनी है। इसके बाद अब हमने जो फ्रेंड्स स्टफिंग बना के रखी हुई थी पनीर की, इस तरह से फ्रेंड्स हमें इसके ऊपर लगा देना है और थोड़ा सा हमें हाथों में हल्का सा पानी लगा लेना है तो ये पनीर हमारा अच्छे से चिपक जाएगा और बाहर को नहीं निकलेगा। तो मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर हल्का सा पानी छिड़क दिया था और ऊपर से हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स लाल मिर्ची पाउडर। थोड़ा सा स्पाइसी बनाएंगे इसको, बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा बना के, पसंद आई हो अगर ये आपको हमारी रेसिपी। तो इस तरह से हमें क्या करना है, अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। बढ़िया से हमारे जो हमने पनीर भरी हुई अच्छे से चिपकती हुई जाएगी। इस तरह से ये रोल बनके तैयार हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से ये रोल हमारा फ्रेंड्स बनके हो चुका है बढ़िया सा तैयार। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है एक चाकू और चाकू की सहायता से इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे से इस तरह से पीसेज कर लेंगे। तो हम सभी को इसी तरह से बना लेंगे जितने भी हमारे बनेंगे। तो इसमें तीन हमारी रोल्स इस तरह से बने थे, जो मैंने दो पहले ही बना के रख लिए, एक आपको दिखा दिया है। फिर हमें क्या करना है, इसको हाथों से इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर देना है तो इस तरह से इसका सेव आ जाता है। तो हम इसको थोड़ा हाथों से इस तरह से दबाते हुए सभी को फ्रेंड्स हमें इसी तरह से बना लेना है। आप चाहो तो एकदम गोल भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा इनको लंबा किया है जो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप इस तरह से हाथों से बनाइए और इनको हाथों से इस तरह से चपटा करते हुए सभी को मैं इसी तरह से बना के रख लूँगी। तो देखिए इस तरह से हमारे बन के तैयार हैं और मेरे दो रोल हैं, मैं उनको भी इसी तरह से काट के रख लूँगी। तो देखिए इस तरह से ये बन के तैयार है, हमने इनको प्लेट में निकाल लिया है। तो चलिए अगली प्रोसेस देखते हैं। अब हमने गैस पे रख दिया है पैन। पैन में हल्का सा हमने ऑयल डाला हुआ है, तीन चार चम्मच के आसपास, क्योंकि हम इनको करेंगे सेलो फ्राई। आप चाहो तो इनको हल्का सा एक चम्मच ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं, kam oil में। और इस तरह से एक एक करके फ्रेंड्स हमें सभी को इसमें डालते जाना है और इन्हें हमें सेलो फ्राई करना है। जब तक फ्राई करेंगे जब तक ये अच्छे से हल्के से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते और बढ़िया से क्रिस्पी बनते हैं। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो इनको हम उलटते पलटते फ्रेंड्स बढ़िया सा हमें सेंकते जाना है। अगर आप ऑयल कम खाते हैं तो आप हल्का सा बस ऑयल लगाइए, ग्रीस कीजिए और ये रेसिपी वैसे भी बनके तैयार हो जाती है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स हम इनको उलटते पुलटते बढ़िया सा हमें सेंक के तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरह से इनका कलर चेंज होने लगता है और बढ़िया से क्रिस्पी बनते हैं। तो एक बार ट्राई तो बनता है, बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए इस तरह से हम इनको उलटते पलटते क्रिस्पी होने तक हम इनको फ्राई करते रहेंगे, सेलो फ्राई। तो देखिए बढ़िया से अब इनका कलर चेंज हो चुका है और बहुत ही क्रंची बनते हैं। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो देखिए अब हमारे बनके तैयार हैं, अच्छे से पक चुके हैं। तो अब इनको हम एक प्लेट में फ्रेंड्स निकाल लेंगे और आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ इनको खा सकते हैं। आप बिना चटनी के भी इनको खाएंगे तब भी फ्रेंड्स आपको ये बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो आपको ये कैसी लगी हमारी रेसिपी ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो सभी को हम इस तरह से निकाल लिए हैं। अब हमने इनको मायोनीज के साथ सर्व किया है। आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ इनको फ्रेंड्स एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी। देखिए पनीर जो हमने भरा हुआ है अंदर तक जो लेयर बनी हुई अंदर तक ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। Bye bye friends, take care.